नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, कहते हैं कि दुश्मन का दुश्मन अपना सबसे बड़ा दोस्त होता है। दोस्तों, ये जो कहावत है ये बिल्कुल भारत के लिए बिल्कुल सही बैठ रही है, सटीक बैठ रही है। दरअसल अभी कुछ हुआ ऐसा कुछ है जिससे भारत के दुश्मन चाइना की नींदें उड़ गई हैं। दोस्तों, आपको बताते हैं कि पूरी न्यूज एक्चुअल में है क्या। दोस्तों, चाइना के पास और एक जगह पड़ती है जो समुद्री एरिया है, उसको कहते हैं Southchinasea. चीन उस Southchinasea को पूरा अपना मानता है क्योंकि उसमें चाइना लगा हुआ है, तो वो उस पूरे रीजन को, पूरे समुद्र को अपना मानता है। वो इसलिए अपना मानता है क्योंकि वो रूट जो है, ये समझ लीजिए दुनिया का वन थर्ड बिजनेस उसी रूट से होता है। वहाँ पर ही सारी शिप्स वगैरह निकलती हैं। आपको कहीं भी बिजनेस करना हो, चाहे आसियान कंट्रीज़ के साथ करना हो या जापान के साथ करना हो, फिलीपींस हुआ, इन सब के साथ किसी से भी बिजनेस करना है तो आपको उधर से ही जाना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये एक बिजी रूट है और वहाँ पर वो जो Southchinasea है, वहाँ समुद्र के अंदर बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो मतलब बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट दे सकती हैं। बहुत सी चीज़ें उसके अंदर निकल सकती हैं, ऑयल भी निकल सकता है, ऐसा बताया जाता है। दोस्तों, अभी हो, हुआ क्या कि भारत की एक कंपनी है Adani, Adani port, Adani port and special economic zone limited के मैनेजिंग डायरेक्टर अभी फिलीपींस गए और फिलीपींस के राष्ट्रपति मार्कोस जी के साथ एक उन्होंने अपनी एक मुलाकात करी, जिसमें मीटिंग करने के बाद ये फाइनल हुआ कि फिलीपींस का बाटन जो पोर्ट है, सी पोर्ट, उसको लीज पर लेगी अदानी की ये जो कंपनी है Adani port and SEZ limited, ये उसको लीज पर लेगी। दोस्तों, इसके लिए बातचीत स्टार्ट हो गई है और ये जो इन्फॉर्मेशन दी है ये खुद फिलीपींस के राष्ट्रपति जी की जो प्रेस रिलीज आई है उसमें ये इन्फॉर्मेशन दी गई है। जो Adani port and special economic zone limited के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं करण अदानी, उन्होंने ये इन्फॉर्मेशन नहीं दी, ये दूसरे देश ने ही दी है। दोस्तों, अब ये समझते हैं कि इससे चाइना को क्या परेशानी है और भारत के लिए क्यों ये मास्टर स्ट्रोक है। दरअसल दोस्तों, Southchinasea में ये फिलीपींस भी है। फिलीपींस और चाइना एक दूसरे के दुश्मन है। जैसे चाइना भारत दोनों आपस में दोस्त नहीं है, वैसे ही फिलीपींस के साथ है। इसलिए क्योंकि फिलीपींस अपना पूरा एरिया बताता है, सॉरी चाइना पूरे एरिया को अपना बताता है, फिलीपींस भी वहीं पर है। फिलीपींस कहता है भाई हमारा क्या, हमारा कोई एरिया नहीं है, जो इंटरनेशनल जो रूल है उसके अकॉर्डिंग आप समुद्र को बांटिए 200 नॉटिकल माइल तक, उसके बाद आपका एरिया नहीं रह जाता, तो मेरा भी तो एरिया होगा। लेकिन चाइना का ऐसा कहना है कि आपका कोई एरिया नहीं है, पूरा का पूरा साउथ चाइना हमारा है। उसने अपनी एक नाइन डैश लाइन बना दी है, वो नाइन डैश लाइन बोलता है कि हमारी है पूरी, आप लोग कोई नहीं है वो यहाँ पर, ऐसा चाइना का कहना है। दोस्तों अभी क्या हुआ कि कुछ टाइम पहले फिलीपींस को हमने एक ब्रह्मोस मिसाइल भी एक्सपोर्ट करी है। जो पहली ब्रह्मोस हमने एक्सपोर्ट करी है वो फिलीपींस को ही करी है। इसको जब हमने किया तो इससे भी चाइना बड़ा टेंशन में आ गया कि फिलीपींस को हम जितना मजबूत करते जाएंगे चाइना उतना ही टेंशन में आता जाएगा, क्योंकि उसको ये दिख जाएगा कि हमको यहाँ से टक्कर मिल सकती है। क्योंकि अभी फिलीपींस क्या है, अपने डिफेंस में इतना ज़्यादा खर्च नहीं कर रहा था। उसका रीज़न ये था कि उसका एक एग्रीमेंट है यूएसए के साथ में कि किसी भी देश ने अगर फिलीपींस के ऊपर अटैक कर दिया तो वो ये मान लिया जाएगा कि अटैक यूएसए के ऊपर हो गया। लेकिन समय जैसे जैसे बीतता जा रहा है, फिलीपींस को ये समझ में आ गया है कि यूएसए की जो सेना है वो पूरी दुनिया में फैली हुई है और पूरी दुनिया में कहीं ना कहीं अब लड़ाई झगड़े होते रहते हैं और यूएसए हर जगह पहुंच जाता है, उसमें कहीं सपोर्ट करता है, कहीं डायरेक्ट इन्वॉल्व हो जाता है लड़ाई करने में। तो अगर चाइना कभी अटैक करेगा फिलीपींस को तो यूएसए उतना सपोर्ट कर नहीं पाएगा जितना करना चाहिए। तो फिलीपींस को ये समझ में आ गया कि अपनी सुरक्षा खुद करनी पड़ेगी, इसलिए उसने अपने डिफेंस बजट को 35 बिलियन डॉलर तक बढ़ाने की योजना बना ली और उसने उसी को देखते हुए, अपने डिफेंस को देखते हुए भारत से ब्रह्मोस भी खरीद ली मिसाइल, कि कल को अगर चाइना की तरफ से कोई अटैक होता है तो हम भी उसका बराबर से जवाब देंगे। ये फिलीपींस ने काम किया। दूसरा, फिलीपींस को भी ये चाहिए कि किसी तरह भारत की प्रेजेंस फिलीपींस में पहुंचे, जिससे कि कल को कुछ हो तो फिलीपींस को सपोर्ट पूरा भारत का भी मिले।
दोस्तों, ये तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से सही है, फिलीपींस के। भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से इसलिए अच्छा है क्योंकि हमको एक ठिकाना मिल गया Southchinasea में पोर्ट की वजह से, क्योंकि पोर्ट पर कंट्रोल अब हमारा होगा, इंडियन कंपनी का होगा। दूसरी चीज़, वहाँ से बिजनेस भी बहुत अच्छा होगा क्योंकि वन थर्ड बिजनेस उसी रूट से होता है। तो सिर्फ अगर कोई भी जापान भी जानी है या किसी भी आसान कंट्रीज में जानी है तो वहाँ सिर्फ पहुँचेगा, स्टे करेगा, डॉक होगा जब, तो उस पर कमाई होगी अच्छी खासी। मतलब आप ये समझ लीजिए कि अंधी कमाई जिसको देसी भाषा में कहते हैं, ऐसी कमाई होगी वहाँ पर। तो ये भी फ़ायदा है, ये इंडियन कंपनी का फ़ायदा है। भारत की वहाँ प्रेजेंस हो गई। दूस-, दूसरी चीज़, इससे चाइना को भी हम काउंटर कर पाएंगे। आपको पता होगा कि चाइना ने हम इंडिया को घेरने के लिए हर तरफ से योजना बनाई। उसने श्रीलंका में आके हम्बनटोटा जो पोर्ट है उसको लीज पे लिया ताकि वहाँ पे चाइना अपनी प्रेजेंस बढ़ा दे और भारत को टेंशन दे दे। तो बिल्कुल वैसा ही टेंशन अब चाइना के ऊपर आ जाएगी जब हमारी वहाँ पे कंट्रोल होगा उस पोर्ट पे। तो क्योंकि चाइना को भी दिख रहा होगा कि सामने ही बिल्कुल भारत बैठा हुआ है, अब हमारे पास वो चीज़ होगी। दूसरी चीज़, चाइना के और भी आपस पास में दुश्मन देश हैं, जैसे कि वियतनाम, ताइवान, जिसको चाइना कहता है कि वो कोई देश नहीं है, वो हमारा ही पार्ट है, चाइना कहता है। लेकिन ताइवान वाले ऐसा नहीं मानते, वो कहते हैं हम अलग देश हैं, एक्चुअल में चाइना हम हैं, ऐसा ताइवान का कहना है। तो ये सब भी दुश्मन है। अब इनको हम जितना मजबूत कर देंगे, भारत इनको जितना मजबूत कर देगा, चाइना उतना ही परेशान रहेगा इन्हीं देशों को काउंटर करने में, चाहे वो वियतनाम हो गया, फिलीपींस हो गया या ताइवान हो गया। इसके साथ में भी एक कंट्री है मंगोलिया। मंगोलिया की लैंड बॉर्डर टच होती है चाइना के साथ, वो सबसे ज़्यादा टेंशन वाली चीज़ है। हालांकि अभी मंगोलिया के साइड से उतना ज़्यादा कुछ है नहीं क्योंकि वो थोड़ा सा कमज़ोर देश है। तो दोस्तों, इसको भी हमें किसी तरह से टैकल करना चाहिए जिससे कि चाइना अपने आप को पूरी तरह से जकड़ा हुआ महसूस करे, फंसा हुआ महसूस करे। ये हालांकि अभी हम काफ़ी हद तक उसको समुद्र में घेरने के लिए तो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह हमारी प्रेजेंस वियतनाम पहुंच जाए, हमारी प्रेजेंस फिलीपींस में हो, ताइवान में हो। कहीं ना कहीं ताइवान भी हमारे साथ है। फिलीपींस में तो हमने अपने हथियार पहुंचा दिए, पोर्ट पहुंचा ही रहे हैं, ये है। तो दोस्तों, ये सारी चीज़ें एक टेंशन चाइना को देती हैं। इसके अलावा एक बहुत ही इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट हुई है, वो दरअसल डेवलपमेंट है भारत का जो कोलकाता में एक पोर्ट है, ये पोर्ट हमने यूएसए को एक एग्रीमेंट के करने जा रहे हैं जिससे कि वहाँ पर इस पोर्ट में रिपेयरिंग होगी शिप की। सोचिए, जबकि अभी क्या है कि यूएसए की रिपेयरिंग विशाखापट्टनम में हो सकती है, दूसरे और पोर्ट है वहाँ हो सकती है, लेकिन वो कोलकाता का पोर्ट उसने चूज़ किया। क्यों? ताकि कल को अगर चाइना के साथ किसी तरह का कॉन्फ्लिक्ट होता है यूएसए का, लड़ाई झगड़ा, तो उसके शिप की रिपेयरिंग पास में ही हो जाए, ज़्यादा टाइम ना लगे। वो बिल्कुल पास में है कोलकाता, जो भारत का हिस्सा है। तो दोस्तों ये भी चाइना को टेंशन देने वाली चीज़ है कि यूएसए बिल्कुल इंडिया पे अपनी शिप की रिपेयरिंग की व्यवस्था उसने कर ली है, उसको अब अपनी शिप को ठीक करने के लिए दूर नहीं जाना है। इसके अलावा चीन, चीन को एक टेंशन और भी चीज़ देती है, यूएसए जापान में भी प्रेजेंस रखता है, साउथ कोरिया में भी रखता है, ये भी चीन को घेरता है, चीन को टेंशन वहाँ से भी होती है। तो ये दोस्तों भारत के लिए तो विन विन सिचुएशन है, भारत के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है कि चाइना कहीं ना कहीं फंसा हुआ महसूस करेगा, क्योंकि जितना वो फंसा हुआ महसूस करेगा उतना ही हमारे साथ वो कॉन्फ्लिक्ट कम करेगा। अदरवाइज हमें लैंड जो गलवान के साइड में जितना भी अरुणाचल से प्रदेश से जुड़ा हुई जो हमारी बॉर्डर है वो परेशानी देगा, साथ में वो पाकिस्तान के साथ और ज़्यादा मिल के हमें परेशान करने की कोशिश करेगा। इसलिए ज़्यादा अच्छा है कि हम उसको उधर ही बिजी कर दें ताकि वो हमारे लिए कोई बुरा ना कर पाए। दोस्तों अब इस पर और जो डेवलपमेंट आएगी मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।